देखे हमें कोई वक्त नहीं लगा हमें तो पहले दिन से शक था शुबा था कि यह आम आदमी पार्टी के ही लोग करवा रहे हैं और शक शुबा तो क्या होगा कि जब मुख्य मंत्री मनीश सिसोधिया ने ये बात एक टीवी के मीडिया के कॉनक्लेव में ये बात कही कि हम श लेकिन इन्होंने ये खेल की पिछ तयार की थी अपने फायदे के लिए लेकिन इनके गले में फंदा बन जाएगा ये इनको मालूम नहीं था पिछ तयार करोगे तो बीजेपी नहीं खेलेगी ऐसा कैसे हो सकता है तो बीजेपी ने कुछ ऐसा तो नहीं किया लेकिन हाँ ज साथ में संजे सिंग के साथ उनकी तस्वीरें हैं और उन्होंने आमादमी पार्टी उस व्यक्ति को जॉइन कर आई हैं पीफाई के कुछ लोगों का आदान प्रदान इम्रान हुसेन जो की विधायक है जामा मस्जिद से आमादमी पार्टी के उनके साथ भी निकला है और कहीं दिल्ली का माहुल खराब करने तक की कोशिश थी क्योंकि कुछ दिन पहले इनके नेता ने ये भी कहा था कि दो तारिक के बाद देखिए कुछ भी दिल्ली में हो सकता है दंगा भड़काना ये वो कुछ भी इस तरीके की चीजे पैदा की जा रही थी तो आज जो याद आती है कि आपका तो लगता है बस यही सपना शाहीन बाग जपना और PFI का पैसा अपना ऐसा कर सूचते हैं या करते हैं तो कोई बुराई नहीं और इसलिए शायद पाकिस्तान कहता है कि आप अपने हैं पराये नहीं पहले तो वो कहें ना कि शाहीन बाग वालों के स बाहिन बागवालों को भी बिठा है और उसके बाद कहें कि सरकार जो है वो अती कर रही है जो धरना दे रहे हैं तो आप बोलिए दर्दाप प्रदर्शन वालों के किलाफ कि जब इंटरनेट बंद होने पर आपको तकलीफ होती है तो जो लोग डेट महीने से सडक रोक के बै बैटे तब आपको तकलीफ नहीं होती